फ़ोन की घंटी बजती है, तभी माँ आशा फ़ोन उठाती है। कैसे हो बेटा? और कब आ रहे हो?
माँ, मैं नहीं, अब आपको आना होगा। माँ, आप कहती थी ना शादी कर लो तो मैंने आपके लिए बहू ढूंढ ली है। अब आपको आना होगा।
क्या सच में? <laughs> ये तो बहुत अच्छी बात है बेटा। ठीक है बेटा तो अब हम सब जल्दी ही दिल्ली आएँगे।
ठीक है माँ।
टीना, मीना, कहाँ गई? जल्दी से आओ। क्या हुआ माँ जी? आज मेरी ज़िंदगी का सबसे खुशी का दिन है। बताइए ना माँ जी, क्या हुआ? हमारे धीरू ने अपने लिए लड़की ढूंढ ली है। कह रहा था वो लड़की बहुत ही सुंदर और सुशील है। चलो मेरी भी चिंता खत्म हुई। कल से हम लोग खरीदारी करने के लिए जाएँगे। आखिर शादी का घर है, बहुत सारी शॉपिंग करनी है, इतनी सारी तैयारियाँ करनी है। और टीना मीना, कल तुम दोनों मेरे साथ मार्केट चलना। वहाँ से नई बहू के लिए कुछ साड़ियाँ और ज्वेलरी भी खरीदनी है। माँ जी, मुझे भी कुछ दिला देना। अरे नहीं नहीं, फिजूल खर्ची बिल्कुल नहीं। फिजूल खर्ची करनी है तो अपनी माँ के घर से लेकर आओ। दहेज में तो कुछ लाई नहीं और मुझसे और मांग रही हो। टीना मीना आपस में बात करते हैं। माँ जी कितनी कंजूस है दीदी। नई बहू के लिए तो इतना सोचती है और हमको भूल गई हैं। हम दिन रात इनकी सेवा करते हैं। सारा दिन बस किचन में ही घुसे रहते हैं। फिर भी हमारे लिए कुछ नहीं। हाँ ठीक कहा तुमने मीना, लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं? दूसरे दिन वो सब मार्केट चले जाते हैं और नई बहू के लिए खरीदारी करते हैं। तभी मीना कहती है, माँ जी, ये साड़ी कितनी अच्छी है, हमें दिला दीजिए। कहा था ना मैंने तुमसे कि किसी को कुछ नहीं दिला रही, मैं केवल नई बहू के लिए खरीदारी कर रही हूँ और मैंने कहा था मुझसे किसी चीज़ की जिद मत करना। शादी का घर है, बहुत खर्चा है, किसी को एक साड़ी नहीं दिलाऊँगी। मैं सारी शॉपिंग नई बहू के लिए कर रही हूँ, बड़ी आई साड़ी लेने वाली। टीना मीना आपस में बात करती हैं। हमारी सास एक नंबर की कंजूस है, नई बहू की इतनी सारी खरीदारी और हम दोनों को साड़ी दिलाने के लिए उनके पास पैसे नहीं है। भगवान भला करे इनका। आने दो उस नई महारानी को, मिलकर सबक सिखाएँगे। और अगली सुबह आशा कहती है, अरे टीना मीना कहाँ मर गई, बस का टाइम हो गया।
हाँ भाई, जिसको भी चाय नाश्ता करना हो यहाँ कर सकता है।
उस जगह पर चाय वाला, छोले वाला, ब्रेड पकौड़े वाला आदि भी खड़े होते हैं।
चाय वाले चाय वाले, चाय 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 चाय।
अरे चाय वाले भैया, चाय कैसे दी है?
दस रुपए की चाय मैडम।
अच्छा इतनी महँगी, चलो कोई बात नहीं, तीन चाय लगा दो। ये माँ जी कितनी कंजूस है, दो दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है। मेरी नई बहू, और कुछ खाओगी क्या? कुछ खाओगी तो बताओ। नहीं माँ जी शुक्रिया। अरे शुक्रिया कैसा, छोले खा लो। अरे छोले वाले तीन प्लेट छोले तो लगाओ।
माँ, बाहर की चीज़ें हमें नहीं खानी चाहिए, पता नहीं कैसे कैसे बनी होती हैं। अरे नहीं बाबूजी, हमारा खाना एकदम शुद्ध है, ताज़ा है, गरम गरम।
हाँ हाँ पता है पता है, कितना ताज़ा है।
वो सब छोले खाने लगते हैं, तभी बिरजू और श्याम आपस में कमेंट पास करने लगते हैं।
ये बुढ़िया तो बड़ी कंजूस लग रही है भाई। एक बहू पर प्यार है और दो बहुओं पर अत्याचार है। अरे भाई, हमें क्या करना? उधर मत देख, नहीं तो ये बुढ़िया आँखें निकालकर गोटियाँ खेलेगी, गोटियाँ हाँ।
इसके बाद वो सभी खा पी कर वापस बस में बैठ जाते हैं और सफ़र ऐसे ही चलता रहता है। बस अपनी स्पीड से चलती जाती है। बस स्टॉप आते जाते रहते हैं। कुछ देर बाद नई बहू के पेट में गड़बड़ होने लगती है। तभी वो अपने पति से बोलती है, ए जी, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। आह, लगता है मेरे पेट में गैस बन रही है।
अच्छा मैं ड्राइवर से कहकर किसी ढाबे पर बस रुकवाता हूँ।
कुछ दूर चलने के बाद ड्राइवर एक ढाबे पर बस रोकता है, लेकिन ढाबे का टॉयलेट बहुत गंदा होता है, जिस वजह से सपना बिना टॉयलेट गए ही वापस आ जाती है। ए जी, टॉयलेट तो बहुत गंदा आ रहा है, मैं घर जाकर ही कर लूँगी।
ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी, पर इतनी देर तक तुम मैनेज कर पाओगी?
हाँ मैं कर लूँगी। वो वापस बस में बैठ जाते हैं। फिर थोड़ी देर बाद नई बहू के पेट में फिर दर्द होता है और फिर एक आवाज़ सुनाई देती है। सभी आश्चर्यचकित हो जाते हैं। सभी लोग पूछने लगते हैं।
ए, ये पाद किसने मारा रे?
सभी लोग एक दूसरे का मुँह देखने लगते हैं। टीना मीना आपस में कहती हैं, लगता है इन लड़कों का काम है। अगर पेट साफ़ नहीं है तो जब ड्राइवर भाई बस रोके थे तब क्यों नहीं किए? बदबू पर बदबू फैला रहे हो। अरे घर से पेट साफ़ करके आना चाहिए ना। तब बिरजू कहता है।
ए, खामखा इल्ज़ाम लगा रही हो तुम हम पर हाँ। तुम में से ही कोई एक होगा हाँ। हमने नहीं मारा कोई पाद वाद हाँ।
फिर तभी थोड़ी देर बाद फिर से आवाज़ आती है। फिर सभी एक दूसरे को देखने लगते हैं। नई बहू का पेट खराब हो जाता है और वो सीट भी गंदी कर देती है। तभी वो लड़के कहते हैं,
अरे अरे क्या देखना पड़ रहा है? इतनी बदबू थोड़ी देर और बैठा तो मैं यहीं बेहोश हो जाऊँगा। हाँ देखो तो पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं लोग। ये बुढ़िया अपनी नई बहू की कितनी तारीफ़ कर रही थी। यहाँ तो बदबू के मारे दम निकला जा रहा है। बस में भी इतनी भीड़ है। कहाँ जाएँ, कहाँ बैठे? लगता है आज तो मैं मर ही जाऊँगा भाई।
अरे बहू, तूने ये क्या किया? जब आ ही रही थी तो तुझे टॉयलेट जाना चाहिए था ना जब ढाबे पर गई थी, तब क्यों नहीं करके आई? हम्म, यहाँ करने की क्या ज़रूरत थी? माँ जी, मैंने जानबूझकर नहीं किया, मैं मैनेज नहीं कर पाई। देखा माँ जी, कितनी देर से अपनी नई बहू की तारीफ़ कर रही थी। अब देख लीजिए इसके कारनामे। छी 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 छी, राम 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 राम। मैंने कहा था ना, भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं। देख लिया माँ जी, आपकी इस सुंदर नई बहू ने तो गृह प्रवेश से पहले ही गंध प्रवेश कर दिया है। ऐसा कहकर वो दोनों हंसने लगती हैं। अरे कमबख्त दोनों चुप हो जाओ, वैसे ही इतना दिमाग खराब हो गया और तुम मज़े ले रही हो। अब मैं क्या करूँ इस बहू का? अरे बेटा, अब तू ही इसके साथ जा और इसकी मदद कर, ये काम तो मेरे बस का ना है। तभी बस अड्डे पर आकर बस रुकती है। धीरज सपना को लेकर सार्वजनिक शौचालय में जाता है, फिर कपड़े बदलकर सपना बाहर आती है, तभी आशा कहती है, जीवन में पहली बार ऐसा सफ़र करना पड़ा। चलो कोई नहीं। चलो बेटा, इस बहाने सबक तो मिला कि सफ़र में ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। किसी भी वक्त हमारा पेट खराब हो सकता है। और फिर वो सब अपने घर चले आते हैं। धीरज अपनी सुहागरात मनाने के लिए अपने कमरे में जाता है तो वो देखता है कि नई बहू सपना रो रही होती है।
क्या हुआ सपना? तुम्हें अपने घर की याद आ रही क्या?
नहीं
भूख लगी है?
नहीं,
फिर क्या हुआ है?
पॉटी लगी है।
हे राम।
अर्पिता की शादी के ठीक एक दिन पहले सगाई का फ़ंक्शन था। उसके ससुराल वाले ज़बरदस्ती उसे खिलाने पिलाने में लगे हुए थे। हर कोई यही कह रहा था कि नई बहू को मैं पहले खिलाऊँगा, कोई कहे मैं पहले खिलाऊँगी। यही करते करते अर्पिता परेशान हो गई, पर वो क्या ही कहती। ज़बरदस्ती सब फ़ोटो खिंचवाने के चक्कर में अर्पिता के मुँह में ज़बरदस्ती बर्फ़ी और रसगुल्ले के टुकड़े भरते ही जा रहे थे। जब खाना खाने की बारी आई तो सबने टेबल साथ में लगा ली। अर्पिता, खाओ ना, तुम तो कुछ खा ही नहीं रही हो। अगर अभी भूखी रहोगी तो कल फिर फेरों के समय तुम्हें भूख लगेगी हाँ। <laughs>
अरे साले साहब, अर्पिता को भी तो कुछ खिलाओ, खुद ही खाए जा रहे हो। जीजू मैंने कहा मना किया है, खा लो अर्पिता, नहीं तो सब मुझे ही दोष देंगे।
अरे तुम सब छोड़ो अर्पिता बहू, मेरे हाथ से गुलाब जामुन खाएगी। क्यों, खाओगी ना? अर्पिता क्या ही कहती, वो चुपचाप अपनी होने वाली सास के हाथों से पूरा गुलाब जामुन खा लेती है। अब तो होने वाली मामी, बुआ, मासी, भांजा, भांजी, भतीजा, भतीजी सब अर्पिता के मुँह में ज़बरदस्ती खाना ठूस रहे थे। अर्पिता परेशान तो हो रही थी, पर वो नए बनने वाले रिश्तों का दिल रखने के लिए चुपचाप उस समय सगाई के फ़ंक्शन में खाती रही। उस रात तो जैसे तैसे अर्पिता सो गई। अगले दिन उसकी शादी थी। शादी के फ़ंक्शन में भी सुबह से रीति रिवाज शुरू हो गए। तो मायके में आए मेहमानों ने सभी रीति रिवाज निभाते हुए अर्पिता को कुछ न कुछ खिलाना शुरू कर दिया। जो मेहमान आए, अर्पिता के मुँह में मिठाई और खाने की चीज़ें खिलाते रहे। बस चाची जी, और मन नहीं है। अरे, थोड़ा सा तो खा ले, फिर शादी के बाद हम कौन सा खिला पाएँगे हाँ? <laughs> अभी तो मेरी बारी रह गई। रुको, ये ले बिटिया, एक निवाला मेरी तरफ़ से भी। हम्म खा, तू भी क्या याद रखेगी? तेरी ताई ने तुझे खाना खिलाया। मम्मी, बस मुझे और भूख नहीं है। ये रीति रिवाज कितनी देर और चलेंगे? अभी अंकित के मम्मी पापा भी आकर गए हैं। उन्होंने भी मुझे बहुत सारा खिला दिया है। अर्पिता, अब ऐसे किसी को मना करते अच्छा नहीं लगता। कोई बात नहीं, थोड़ा खा ले। वैसे भी अब तेरी शादी हो जाएगी, फिर कौन सा तेरी चाची, ताई और मामी वगैरह को तुझे खिलाने का मौका मिलेगा। रुक, तेरे मामा जी और पापा बुला रहे हैं, मैं अभी आती हूँ। किसी तरह अर्पिता की शादी हो जाती है और शादी के बाद वो अपने ससुराल आती है। पर शादी की रात से ही अर्पिता के पेट में गड़बड़ हो रही थी। जैसे तैसे उसने फेरों के समय अपने आप को संभाल लिया, पर ससुराल पहुँचते ही उसकी हालत बिगड़ने लगी। अब नई नवेली बहू किसे कहे और कैसे कहे? अर्पिता, माँ ने तुम्हारे लिए ये गरम गरम नाश्ता भेजा है, तुम जल्दी से कर लो।
फिर कुछ देर बाद मोहल्ले की औरतें आएँगी और तुम्हारी मुँह दिखाई की रस्म होगी। बबली दीदी, वो मैं, अरे शर्माना कैसा? मुझे पता है आपके लिए घर नया है, इसलिए आपको मेरे सामने खाना खाने में शर्म आ रही है। ठीक है, तुम खा लो, मैं थोड़ी देर बाद दोबारा आती हूँ। दीदी, अंकित कहाँ है? अंकित, वो तो अपने जीजू के साथ नीचे हॉल में नाश्ता कर रहा है। अर्पिता की ननद ढेर सारा मक्खन लगाकर आलू के पराठे और दही रख जाती है। अब अर्पिता ना खाए तो भी बुरे बनेगी और खाए तो भी उसकी हालत खराब होगी। अर्पिता पूरी तरह से फंस चुकी थी, तभी उसकी सास आ जाती है। अरे अर्पिता बहू, तुमने अभी तक नाश्ता नहीं किया, क्या हुआ? मेरे हाथ के आलू के पराठे पसंद नहीं आए क्या? नहीं नहीं माँ जी, पराठे तो बहुत टेस्टी है, मैं बस खा ही रही थी। अच्छा अच्छा, ये लो साथ में ये भी खा लो। तुम्हारे ससुर जी तुम्हारे लिए ताजी ताजी जलेबियां और रबड़ी लेकर आए हैं। वो बोल रहे थे कि यहाँ के फेमस हलवाई की रबड़ी जलेबी है, तो अर्पिता को जरूर खिलाना। बड़े मन से उन्होंने तुम्हारे लिए भेजी है। अर्पिता रबड़ी जलेबी देखकर परेशान हो जाती है। पहले ही उसका पेट गड़बड़ कर रहा था, ऊपर से रबड़ी जलेबी अब ससुर जी ने भेजी है। ये कहकर सास ने कुछ कहने से ही रोक दिया। क्या करे और क्या ना करे, जबरदस्ती सास मुंह में रबड़ी जलेबी ठूसे जाए। अर्पिता चाहते हुए भी मना नहीं कर सकी। सास के जाने के बाद अर्पिता परेशान हो गई। वो बार बार टॉयलेट भागे, फिर बाहर आए, फिर भागे, फिर बाहर आए। जिस बात का डर था वही हुआ। अर्पिता को दस्त लग गए, उसका पेट खराब हो गया। लगातार लूज मोशन आए जा रहे थे। बिल्कुल पानी दस्त करते हुए अर्पिता को कमजोरी महसूस होने लगी। उधर से उसकी ननद उसे लेने आ गई। अर्पिता, क्या हुआ? तुम अभी तक बाथरूम में ही हो? माँ बहुत देर से तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। मोहल्ले की औरतें और रिश्तेदार वगैरह मुंह दिखाई की रस्म के लिए हॉल में ही जमा हो गए। अभी आई, बस थोड़ी देर और दीदी, आप चलो मैं आती हूँ। ठीक है, नीचे आने से पहले मुझे आवाज लगा देना। ननद चली गई पर अर्पिता के मोशन रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। उसकी हालत लगातार खराब हो रही थी। जैसे तैसे वो तैयार होकर अपनी ननद के साथ हॉल में पहुंचती है। सब औरतें मुंह दिखाई की रस्म के लिए आती और अर्पिता को फिर से मीठा खिलाने लगती। ये लो बहू, हमारे हाथ से भी खाओ। अरे बहू ना शर्मा रही है, हमारे हाथ से नहीं खाएगी। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है बहन जी। <laughs> अर्पिता बहू, आंटी जी के हाथ से भी खाओ। अर्पिता जबरदस्ती मिठाई के पीस खा लेती है। सब लोग चाय नाश्ता वगैरह करते हैं और मजबूरी में अर्पिता को भी करना पड़ता है। अब अर्पिता से वहां बैठा नहीं जा रहा था। उसे फिर से लूज मोशन आने लगता है। वो अंकित को आवाज लगाती है, पर अंकित दोस्तों और रिश्तेदारों में बिजी था। अर्पिता से रुका नहीं जा रहा था। वो फौरन अपने कमरे की ओर भागती है और सीधे टॉयलेट में जाती है। कुछ देर बाद उसे आराम पड़ता है, पर अब उसकी हालत बिगड़ती ही जा रही थी। अर्पिता को चक्कर आने लगते हैं। उसका पेट भी दर्द हो रहा था। वो बेड पर लेट जाती है, तभी उसकी सास कमरे में आती है। क्या हुआ अर्पिता बहू, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? छी छी माँ जी, मैं ठीक हूँ, बस ऐसे ही। अर्पिता अपनी सास की बात का जवाब भी नहीं दे पाती कि अचानक उसे फिर से लूज मोशन आ जाता है और वो टॉयलेट में भाग जाती है। कुछ देर बाद अर्पिता जब बाहर आती है तो उसकी सास के साथ साथ ननद भी वहीं खड़ी थी। क्या हुआ अर्पिता भाभी, आप कुछ छुपा रहे हो? दीदी, माँ जी वो मुझे ज्यादा हैवी खाना खाने से दस्त लग गए हैं, कल रात से पेट बहुत गड़बड़ कर रहा है। ओह ओह। कहते कहते अर्पिता बेहोश हो जाती है। उसकी सास और ननद दोनों घबरा जाती हैं। अरे, अर्पिता बहू, क्या हुआ? बबली, एक बार अंकित और अपने बाबूजी को बुला कर ला। अर्पिता की ननद अंकित और अपने बाबूजी को बुला कर लाती है। अंकित डॉक्टर को फ़ोन करता है। डॉक्टर आती है और अर्पिता का चेकअप करती है। अगर मेरे आने में थोड़ी देर हो जाती तो अर्पिता को हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ता। कोई घबराने की बात तो नहीं है ना डॉक्टर? नहीं नहीं, अब डरने की कोई बात नहीं है। मैंने इंजेक्शन दे दिया है, लूज मोशन रुक जाएँगे। पर अर्पिता को बिल्कुल भी हैवी खाना नहीं देना, बहुत लाइट खाना देना है, जैसे जूस, फ्रूट्स, खिचड़ी, दलिया, दही वगैरह। और कुछ भी तला भुना या फिर ज़्यादा मीठा नहीं देना। डॉक्टर अर्पिता को दवाई और इंजेक्शन देकर चली जाती है। कुछ देर बाद अर्पिता को आराम पड़ता है। अर्पिता बहू, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? वैसे देखा जाए तो गलती हमारी ही है। हमें भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए था कि बहू कितना ही खा पाएगी। वो भी अपने मायके से आई है। दो तीन दिन उसने वहाँ पर भारी खाना ही खाया होगा। ऊपर से हमने उसको इतना ज़बरदस्ती खिला पिला दिया। छोटा सा तो पेट है मेरी बहू का। हाय मेरी लाडो, देखो चेहरा कैसे मुरझा सा गया है। माँ, मैं अभी अर्पिता के लिए फलों का जूस निकाल कर लाती हूँ।
सॉरी अर्पिता, मैं भी तुम्हारा ख्याल नहीं रख सका। बहू, जब तुम्हारा पेट खराब था तो तुम मना कर देती। तुमने हम सबका दिल रखने के लिए हमारी लाई हुई चीज़ों को बिना कुछ कहे खा लिया, ताकि हमें बुरा न लगे। कमला हमारी बहू बहुत संस्कारी और समझदार है। जीती रहो बहू, घबराओ नहीं, तुम जल्दी ठीक हो जाओगी। कमला, बबली, तुम्हें अर्पिता बहू का पूरा ख्याल रखना है, ठीक है?
अर्पिता की मम्मी को भी फ़ोन पर यह बात पता चलती है तो उन्हें भी बहुत दुख होता है कि अर्पिता को शादी से दो दिन पहले भी इतना भारी खाना खाना पड़ा और वो सबका दिल रखने के लिए अपने मायके में भी किसी को मना नहीं कर पाई। और शादी के बाद वो अपने ससुराल में नई बहू बनकर आई तो भी किसी को मना नहीं कर सकी। सबको अपनी गलती का एहसास होता है। एक दो दिन में अर्पिता ठीक हो जाती है। अब रिश्तेदारी में पहली रोटी खाने भी जाना था। इस बात को लेकर वो और चिंता में थी, पर इस बार उसकी सास ने सब कुछ संभाल लिया। अर्पिता बहू, चिंता मत करो। अगर रिश्तेदारी में पहली रोटी पर जाना है तो कम से कम दो से तीन दिन का गैप होगा। लगातार हम भी तुम्हें रिश्तेदारी में खाने पर नहीं भेजेंगे। जब तुम्हारा जी चाहे तब तब जाना। हम्म? अपनी सास की बात सुनकर अर्पिता खुश हो जाती है। वो खुश थी कि उसको इतना अच्छा ससुराल मिला था जहाँ परिवार के सदस्य एक दूसरे की परेशानी को समझते थे।